Namaskar doston, आज मैं आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से wordmeaning याद करने का ट्रिक सिखाऊंगा जो आपके लिए बहुत ही उपयोगी साबित होने वाला है। और इस ट्रिक का प्रयोग करके आप सैकड़ों wordmeaning चुटकियों में याद रख सकते हैं और इसका यूज आप हमेशा अपने sentence में कर सकते हैं। तो कैसे हम बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा wordmeaning तैयार कर सकते हैं, इसको जानने के लिए, इसको सीखने के लिए आज का वीडियो आप अवश्य देखें और इस वीडियो को पूरी तरह से देखें ताकि आपको wordmeaning सीखने का पैटर्न समझ में आ जाए। चलिए दोस्तों, पहला ट्रिक सीखते हैं और ट्रिक वन के अंतर्गत कुछ शब्द दिए गए हैं जो कि एक ही पैटर्न पर आधारित है। एबल, एबल मतलब होता है समर्थ, योग्य या फिर लायक। अब एबल से रिलेटेड एक ही पैटर्न पर जो शब्द है उसको देखिए आप। C A B L E cable, cable मतलब तार होता है। फेबल मतलब होता है किस्सा या कहानी। टेबल मतलब होता है मेज। अब फेबल मतलब होता है मधुर भाषी। काउंटेबल मतलब होता है गणनीय। और ड्यूरेबल मतलब होता है टिकाऊ। साथ ही साथ ईटेबल मतलब होता है खाने योग्य। तो ये शब्द देखिए एक ही पैटर्न पर एक ही जैसे शब्द, एक ही पैटर्न, स्पेलिंग पैटर्न को यूज करने वाले ये शब्द हैं। Able, cable, fable, table, affable, countable, durable, eatable. तो इसको आप एक साथ एक ही जगह पर व्यवस्थित करके और याद रख सकते हैं। ट्रिक वन में इसी पैटर्न पर आगे शब्द देखते हैं। मिजरेबल मतलब होता है दयनीय, नोटेबल मतलब होता है उल्लेखनीय, पोर्टेबल मतलब होता है पीने योग्य, स्टेबल मतलब अस्थिर होता है या फिर स्टेबल मतलब अस्तबल भी होता है। हाँ भाई, जहां आप घोड़ा को बांधते हैं उसे हम अस्तबल कहते हैं, जिसका इंग्लिश स्टेबल ही होता है। और वोकेबल मतलब होता है शब्द। शब्द मतलब वह जिसे हम उच्चारण कर सकते हैं, यानी उच्चारण करने योग्य। तो उच्चारण करने योग्य होगा तभी तो आप उसे शब्द बोलोगे। अवेलेबल मतलब होता है उपलब्ध और पोर्टेबल मतलब होता है स्थानांतरित करने योग्य, सूटेबल मतलब होता है उचित। तो देखिए एक ही पैटर्न ट्रिक वन पर ही ये सारे शब्द भी आपको सीखने के लिए मिलेंगे। Miserable, notable, portable, stable, vocable, available, portable, suitable. Okay, ठीक है, आगे देखते हैं। इसी पैटर्न पर आगे कुछ शब्दों को देखते हैं, जैसे एक्सेप्टेबल मतलब होता है स्वीकार करने योग्य, अवॉइडेबल मतलब होता है टालने योग्य, ब्रेकेबल मतलब होता है जो टूट सकता है, जिसको आप तोड़ सकते हैं। कंपेरेबल मतलब होता है तुलनीय, जिसकी आप तुलना कर सकते हो। इमेजिनेबल मतलब होता है कल्पनीय, मतलब जिसकी आप कल्पना कर सकते हो। टॉलरेबल मतलब होता है बर्दाश्त करने योग्य। वॉशेबल मतलब होता है धोने योग्य, हाँ जिस वस्तु को आप धो सकते हो। अंडरस्टैंडेबल मतलब होता है समझने योग्य और रीडेबल मतलब होता है पढ़ने के लायक। तो देखिए एक ही पैटर्न पर ये सारे शब्द आपको देखने के लिए मिल रहे हैं। Acceptable, avoidable, breakable, comparable, imaginable, tolerable, washable, understandable और रीडेबल। तो ये सारे शब्द एक ही पैटर्न पर, लगभग 25 शब्द आपको मैंने दिखाया जो एक ही पैटर्न पर आप इसे आप एक बार देख लोगे, सीख लोगे, समझ लोगे, याद कर लोगे तो ये सारा शब्द आपका अपना हो जाएगा और आपको पूरी तरह से हमेशा हमेशा के लिए याद हो जाएगा। चलिए देखते हैं ट्रिक टू। यहाँ पे जो शब्द हैं वो बोलने में एक ही जैसे हैं, थोड़ा थोड़ा सा स्पेलिंग चेंज आपको देखने के लिए मिलेगा, लेकिन बहुत सारे शब्द एक ही स्पेलिंग पैटर्न को फॉलो कर रहा है, तो उसको आप एक साथ एक जगह पर व्यवस्थित करके अपने दिमाग में सेट कर सकते हैं, याद रख सकते हैं। तो ant, cant, slant, pant, gent, sent, paint, absent, current. तो देखिए एंट मतलब होता है चींटी और कैंट मतलब होता है पाखंड, यानी छल से भरी बात। यानी छल से बड़ी बात का मतलब क्या हुआ? धोखाधड़ी से भरी बात। स्लेंट मतलब होता है तिरछा और पेंट मतलब होता है हाँफना, P A N T pant मतलब होता है हाँफना और जेंट मतलब होता है राक्षस। यहाँ पे थोड़ा स्पेलिंग बदल रहा है, G I A N T gent मतलब राक्षस, सेंट, सेंट मतलब होता है संत। यहाँ पे भी थोड़ा स्पेलिंग आपको चेंज मिलेगा, S A I N T saint मतलब संत होता है, पेंट मतलब चित्रकारी करना, अब्सेंट मतलब होता है अनुपस्थित, करंट मतलब होता है धारा। अब इसी पैटर्न पर आगे के शब्दों को देखते हैं। Lent, L E N T lent मतलब कर्ज दिया, रेंट मतलब किराया, सेंट मतलब भेजा, स्पेंट मतलब बिताया, समय बिताया, या आपने जो टाइम स्पेंड किया, स्पेंड का ही दूसरा रूप होता है स्पेंट। सेंट मतलब होता है सुगंध, टेंट मतलब होता है तंबू, वेंट मतलब होता है गया और पेरेंट्स मतलब होता है माता पिता। तो देखिए किस तरह से ये सारे शब्द एक ही पैटर्न पर हैं। Lent, rent, sent, spent, sent, tent, went, parents.
दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो तथा घंटे का बटन अवश्य दबा दो ताकि आपको नए वीडियो का, नॉलेजफुल वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप बेहतर अंग्रेजी सीख सकें। तो चलिए देखते हैं ट्रिक थ्री। तो इसमें बहुत सारे ऐसे बेहतरीन शब्द हैं जो आपको सीखने के लिए मिलेगा, जैसे बिक, बिक मतलब होता है चोंच, और लिक, लिक मतलब होता है छेद या दरार या फिर टपकना, कहीं से पानी वगैरह टपकता है तो हम क्या कहते हैं, लिक कर गया। टिक मतलब होता है सागवान, पिक मतलब होता है चोटी या शिखर, आप जानते हो ना हिमालय की चोटी, तो उसके लिए हम यूज करते हैं पिक। और वीक मतलब होता है कमजोर। तो देखिए किस तरह से सारे शब्द एक ही स्पेलिंग पैटर्न पर आधारित हैं, beak, lick, tick, pick, wick. आगे देखते हैं कुछ और शब्दों को, थोड़ा सा इसमें स्पेलिंग का बदलाव आपको देखने के लिए मिलेगा, लेकिन ये भी आपको जो है प्रोनाउंसिएशन में उसी तरह से आपको सुनाई पड़ेगा, उसी तरह के शब्द हैं। जैसे किक मतलब होता है लात मारना, निक मतलब होता है खरोंच लगना या छेद करना, लिक मतलब होता है चाटना, पिक मतलब होता है चुनना, सिक मतलब होता है बीमार, टिक मतलब होता है निशान लगाना और विक मतलब होता है बत्ती। तो ये शब्द देखिए, सभी शब्द एक ही पैटर्न पर एक ही जैसे स्पेलिंग पैटर्न को फॉलो करते हुए यहाँ पर एक जगह पर व्यवस्थित हैं। Kick, nick, lick, pick, sick, tick, wick. तो ये सारे शब्द आप एक जगह पर एक ही पैटर्न के हिसाब से याद रख सकते हैं और अपने दिमाग में सेट करके इसे जीवन भर यूज कर सकते हैं। इसी पैटर्न पर देखते हैं कुछ और शब्दों को जिसका थोड़ा सा स्पेलिंग परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। जैसे सिक, एस डबल ई के सिक मतलब होता है खोजना, डब्ल्यू डबल ई के विक मतलब होता है सप्ताह, बी आर आई सी के ब्रिक मतलब होता है ईंट, और पी आर आई सी के प्रिक मतलब होता है चुभना या चुभाना, टी आर आई सी के ट्रिक, ट्रिक मतलब होता है तरीका। तो ये सारे शब्द देखिए आप एक जैसे पैटर्न पर आप इसको उच्चारण कर सकते हैं, जैसे sick, wick, brick, prick, trick. तो इसको आप एक जगह पर व्यवस्थित करके अपने दिमाग में सेट कर सकते हैं, याद रख सकते हैं। दोस्तों मैं अब सिखाने वाला हूं ट्रिक फोर। इसके अंतर्गत हम लोग बहुत सारे अच्छे अच्छे शब्द सीखेंगे। आप वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट अवश्य करना। तो देखते हैं ट्रिक फोर। इसमें पहला शब्द है ऑल, ऑल मतलब सभी, और बॉल, बॉल मतलब होता है गेंद, C A double L call, call मतलब होता है पुकारना, हॉल मतलब होता है बड़ा कमरा, गॉल मतलब होता है असभ्य व्यवहार करना, असभ्य व्यवहार करना या फिर घृणा, M A double L mall मतलब होता है शॉपिंग मॉल, पॉल मतलब होता है आवरण, फॉल मतलब होता है गिरना या फिर पतन, वॉल मतलब होता है दीवार। तो देखो किस तरह से ये शब्द एक ही पैटर्न पर आप उच्चारण करोगे। All, ball, call, hall, gall, mall, pall, fall, wall. तो ये सारे शब्द आप एक जगह पर व्यवस्थित करके अपने दिमाग में सेट कर सकते हो। अब देखते हैं ट्रिक फाइव। इसके अंतर्गत कुछ शब्द आपको देखने को मिलेंगे जो आपके लिए बहुत ही उपयोगी है। एयर, एयर मतलब होता है हवा, जिसमें आप सांस लेते हो, एयर। चेयर, चेयर मतलब कुर्सी जिस पर आप बैठते हो। फेयर मतलब होता है मेला या फिर गोरा, गोरा रंग जो होता है उसके लिए हम फेयर यूज करते हैं। हेयर मतलब होता है बाल, लेयर मतलब होता है मांद, पेयर मतलब होता है जोड़ा, अफेयर मतलब होता है मामला या प्रसंग, रिपेयर मतलब होता है मरम्मत करना, और फिर डिस्पेयर मतलब होता है निराशा। तो देखो यहाँ पे कौन-कौन सा शब्द है, air, chair, fair, hair, layer, pair, affair, repair, despair. ये सभी शब्द एक ही जैसे हैं, तो इसको आप एक जगह पर व्यवस्थित करके दिमाग में सेट रख सकते हो। तो ये था आपका ट्रिक, इसको आप पूरी तरह से याद रख सकते हो। तो अगले वीडियो के साथ मैं बहुत जल्द आपके सामने आने ही वाला हूं। तो इन सारे शब्दों को आप याद कर लो, दिमाग में सेट कर लो। इस तरह के शब्दों को अगर आप सीखते हो तो आपके पास हजारों हजार शब्द का जो है डिक्शनरी, वोकेबलरी आपके दिमाग में सेट हो जाएगा और आप उन शब्दों को अपने जीवन में इस्तेमाल कर सकोगे।